पाउंट टूल के में जो कि आप देख सकते हैं लाइब देखेंगें आपके प्रेस पर चल रहा है खिंया जो हुमंहारे टूल है यानि के डाई है व्हों हमारे चल रही सेट लगाने के बाद यह पिसके बाहर आया सिंस्टियल है सिंगल वन श् 길 हिस भार पसके बारे बताता हो और आपको है इतलु कैसे कैसे क्या प्रंवा 589 में देखते हैं एक दोब सेट जटिए और उटरोन कीनि बारे में बात करेंगे कि कॉलटी कैसे आ यह यामिकल एक और कैसे आ रहिए को बाते हैं Nothing आपकोश्चे धे सकते तसके लगते घंट के रहा रहा है क्योंकि एक बार में ही फाइनल हो रहा है ना कि उसमें अलग हो हो भी बेंडिंग अलग हो रही हो, OD अलग कट रही हो, ID अलग कट रही हो, ऐसा कुछ नहीं है, ओबर वाल जितने भी उपरेशन हैं सब वन टाइम में, सिंपल सी एक हीड आई है, ना कि कोई प्रोग्रेसिव पूल हो, फिर पेक कमपाउंड पूल है, तो अब आप पीस देखिए, इसमें काम तो काफी लग रहा होगा आपको भी, कि बाहर से बेंडिंग है, उपर से बेंडिंग है, नीचे बिलकु फलेट चाहिए, और साथ में से एक साथ की पंचेंग है, और रेडियस भी है, अब आप देखिएंगे ये पीस आ रहा है, पीस बिल्कु फ्रेस भी सा करा है, पीस में कहीं भी किसी भी तर ragya कोई डेंट नहीं है, कोई भी बर बृष भी बिल्को फ्रेस और सावपीस आ र्रहे है, तो आपने देख लिय जो कि हम बहुत आसानी से अपने 20 टन की प्रेस तक भी चला सकते हैं इसके लिए कोई बहुत बड़ी प्रेस की जुरूत नहीं पड़ेगा अगर आप लोगों को तूल के बारे में अच्छी सी डिटेल में जानकारी चाहिए कि हमने टूल वो कैसे बनाया पंच कहां लगाया और डाइ कहां लगाई अंदर क्या-क्या यूज किया कैसे यूज किया अगर आपको ऐसा कुछ भी जानना है तो आपको सिंपल सा हमारे सेनल यहां से देंगे तो आप कंपरेंड भी देख सकते हैं उम्मीद करता हम लोग वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी अपने दोस्तों में सेर कर दीजिएगा चैनल पहली बार होंगे तो